नमस्कार मैं कृष्णा खोश आप सभी को स्वागा थे डेली एडुकेशन नीज के इस एपिसोड पे वेश्ट बेंगल गॉब्मेंट की तरफ से रिसेंट जो अपडेट आ रहा है स्कूल, कॉलेज और अदर्स एडुकेशनल इंस्टिटूट को डियोपेन करने की तो अभी फिलल देखिए 30 of November 2020 तक वेश्ट बेंगल के अंदर हर एक एडुकेशनल इंस्टिटूट अभी क्लोज रहेगा फिलल देखिए November end तक COVID-19 का क्या सिचुएशन आ रहा है इसके उपर SOP Standard Operating Procedure को फॉलो करते हुए जो निया guideline से इसे publish किया जाएगा MHRD के दुआरा जो 15 तॉप October से हर एक स्टेट को SOP फॉलो करने के बाद स्कूल कॉलेज डियोपेन करने का जो instruction है ये permission दिया गया था मगर देखिए अंद्रपोदस की तरफ से उरिशा आसाम कुछ जगा में 2nd November से और कुछ जगा में 16 तॉप November से स्कूल कॉलेज को ओपेन किया जा रहा है फिलाल West Bengal Government की तरफ से West Bengal Higher Education की तरफ से जो decision अभी लिया गया है फर्स्ट December से आप लोग का कॉलेज का जितने भी सारे है कॉलेज को ओपेन करने के लिए सोचा जा रहा है मगर स्कूल के लिए अभी तक ऐसा कोई particular date मेंसे नहीं किया गया है West Bengal Government की तरफ से Education Minister पात्त चाटा जी ने ये जान कर दिया है After काली पुजा vacation ममता बनाजी से के बातचीत होने के बाद Higher Education की तरफ से नया जो advisory या फिर details में और भी ज़्यादा update दिया जाएगा मैं आप सभी को ये information share करना चाहतो जितने भी सारे AICT that's mean All India Council for Technical Education के अंदर में जितने भी सारे Technical Institute है AICT का last notice के मतबिक UG and UG का जितने भी सारे first year का engineering का classes है इसे first December से सुरू करने के लिए 15th October का जो notice था वहाँ पे instruction दिया गया है Bengal government की तरफ से भी ये जानकरी दिया जा रहा है अभी फिलल के first December से जो colleges से college को reopen किया जा सकता है या पिर आप लोग का जो पढ़ाई है नया event semester बता सकते है नया जो semester है या आप लोग का जो भी college का पढ़ाई है इसे सुरू किया जाएगा particular date और भी ज़्यादा update पाने के लिए आप लोग चैनल को subscribe करके मेरे साथ जूरे हुए रह सकते है और इस वीडियो को अगर आप लोग को अच्छा लगता है like चैनल पे अगर first time आये है तो चैनल को subscribe करके मेरे साथ जूरे रहिए और भी ज़्यादा बहतर जानकरी future में पान के लिये thank you